हेलो नमस्कार और मेरे आप सब्सक्राइब करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर और आप लोगों को नवराति के बहुत-बहुत सुपकामना है और उम्मीद करता हूँ की माताराणी आप सभी के कश्टों को दूर करेंगी और एक परिसानी जो आज मैं दूर करने वाला हूँ वह है अडियो एडिटिंग के उपर इतना ज्यादा कोश्चन आता है इसके उपर कि भाई पूछो मत तो आज यह मैं जो है आप लोगों को खतम कर दूंगा परिसानी क और जो चीज मैं फोन पर करता हूं वही सारी चीज़े हैं बाकि और किसी भी कंप्यूटर या लैप टॉक वहरा में मैं नहीं करता सिफ अपना जित्ता भी मैं इसा फोन पर करता हूं आप लोगों को बताने वाला हूँ जैसे कि मैंने शुरू में एक आपको पीस जो सुना करता हूं तो इसमें यार बहुत मेहनत लगते हैं लेकिन आप लोगों से कई लोग ऐसे हैं जो वीडियो देखते तो हैं लेकिन यार ना वो कमेंट करके यह बताते हैं कि वीडियो में क्या अच्छा था क्या बुरा था या वीडियो कैसी है कैसे मैंने बनाई है तो यार प चहँ च्पापतु के वीडियो ने जो है इस इसे बनाने के प्रती हो और अगर आपड़ा है करो इक क्रोगे के और बोगए तो यह नहीं हो तो लिए जक्ता प्र आपको दिल में नहीं रहता है और पिर सैद मैं ऐसे वीडियो के नहीं भी बरोसा नहीं को etcetera ुजू को क्वेशन है क कमेंट कर दिया करो तो फूछ में धंतरा अग्लिश को निए कोच्छन आता है कि इया वीडियो स्वाग में थे ख्राब ही था इच्छा ही था तो जार प्लीश बता दिया करो पर सबस्क्राद करें गीधेराँ चूर्न करें वाला कई भाई लोग मुझे बोलते हैं कि वीडियो मुझे समंझ में रही लatherine तो वह जो है मैं बात अज एक बार और समझा देता हूं आप लोगों को कि पहले तो आपको एक फोन अपको दो फोन लगेगा और एक फोन यह लगेगा ठीक है दो फोन आपको लगे तो एक फोन में आपको जो है बैगराउंट ट्रैक रखना आपको जब करियो के रहेगा उसको रखना इस फोन पर और ये फोन की मदद से आपको कानों में इसको सुनना है ठीक है और सेकंड वाले फोन में अगर आपको वो माइक सपोर्ट करता है फोन तबहिए उसके बाद माइक को सामने जैसे कि मैंने वहाँ पर पोशन बताया है कैसे लगा कर रखना है तो ऐसे आपको रखना और और फिर करना है तो उससे क्या होगा साउंद ही अच्छे जा रिकॉर्ड हो तो चलिए मैं जो है वीडियो की तरफ बढ़ता हूं और दूसरी बात जो है एजस करते हैं काहिन मास्टर में जो अपनी ऑडियो को वो भी जो है आई बटन में वीडियो बनी थी आप लोग उसको जाकर देख सकते हो और एक चीज में और बता दूए भाई की वीडियो में ज से ज्यादा कोसिस कर रहा हूं कि उसको जो है नॉइस को रिमूब कर सको लेकिन थोड़ी बहुत जो है नॉइस अभी भी आ रही है तो यार आप लोग देख लेना एक बार वीडियो को तो चले वीडियो को सुरू करता हूं अपने फोन स्क्रीन पर चलते तो भाई लोग मै में इसका लिंग दिया हुँ है तो आप लोग जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इन दोनों प्राइब करता हूं तो उससे मेंने रिकॉर्ड कि और अपने इस वाले फोन पर मैंने ले लिया है तो अब क्या होगा जो रिकौर्डिंग है वो अब अगर मैं डारेक्ट जो है यह लेक्सिस प्रो में अगर मैं अगर डालता हूं तो वहाँ पर वह सो नहीं करता है तो आप हम लोग क्या करेंगे काइन मास्टर जो है मेरा हमारा ओपन करेंगे का और यहां पर जुह है अभी हम लोग एक जो है हम लोग यहां पर प्रोजेक्ट बनाएंगे और यहां पर जो है में एक ब्लैंक की स्क्रिन ले लेता हूं क्योंकि एक छोटा सा उडियो यह तो लगबग मही चेकंड का तो मैं यहाँ पर 17 सेकंड के आसपास का एक ब्लैक कलर का फोटो ले लेता हूं और यहाँ पर जो है मेरी आडियो मैं देख लेता हूं और यह रही हमारी आडियो 15 सेकंड के लगबग तो अभी मैं जैसे कि आपको सुना के दिखाता हूं आडियो मेरी तो यह audio जो है मेरी रफ है और एकदम अभी पूरी तरह से कोई भी editing वगरा मैंने इसमें नहीं किये तो अब इसे हम लोग जो है save कर लेंगे और इसमें कोई high quality करने की save नहीं है जो अब नॉर्माल में कर सकते हो कोई भी pixel में तो अभी मैं export कर ले तो अपनी audio को और इस audio को export करने के बाद हमें जो है मैंने आपको एक और एप बताया था जिसमें हम लोगों को अभी जाके इसको MP3 में convert करना पड़ेगा तो जब यह MP3 में convert हो जाएगा तो यह easily वहाँ पर जो है हमने जो वीडियो एक बनाई है जिसके अंदर हमने audio इंक्लूट किया है उसको हम लोग क्या करेंगे यहां पर से जाके इसको टैप करेंगो और यह जो हमारा पिंक कलर का जो आपको दिख रहा है इसको हम लोग यहां पर इसको अपर इसको लोग नाम देरा हूँ तो मैं यहां पर नाम देता हूँ कुछ भी Umwelt और ये जो है तो यहां पर जो है अभी इसको MP3 में हम लोग जो है convert कर देंगे तो हमारा जो है छोटा सा ही फाइल था इसलिए जल्दी MP3 में convert हो गया है और देख सकते हो आप लोग तब हम लोग होम स्क्रीन पर जाएंगे अब हम लोग जो है Lexis Audio जो है इसको open करेंगे तो इसको open करने के ब file है उसको हम ले लेंगे यह रहा हमारा राहूल आडियो जो हमारा है यहां पर इसको हम लोग ले लेंगे और open क्लिक करेंगे तो यह जो हमारा है folder वहां पर आ जाएगा और अभी हम लोग आपको मैं सुना कर दिखाता हूं इसकी audio कैसी है और फिर इसको हम लोग जब कैसी होती है आपको सबको मैं दिखाने वाला हूं तो यहां पर आप लोग देख सकते हो कि मेरी आडियो भी पूरी तरफ से रफ है मतलब इसमें कोई भी एडिटिंग वगरा मैंने नहीं किये नॉर्मल जैसी मेरी आडियो थी वैसी ही अभी यह अभी बनी हुई है तो अब हम हम लोग क्या करेंगे जो आपको three dots दिख रहा होगा इसको हम लोग क्लिक करेंगे और यहां पर से effect को option जो है वहां पर जाएंगे तो यहां पर बहुत सारे आपको option मिल जाते हैं change pitch करने का tempo speed और बहुत सारे चीज है तो हम पहले तो अभी noise जो है reduction अगर आपके audio में noise को remove करेंगे तो पहले सुनते हुए करता हूं मैं और इसके बाद में apply कर दूंगा एक बात मैं बता दूँ मेरे flute पे ज्यादा कुछ noise नहीं था तो इसलों मुझे ज्यादा कुछ खास जरूत नहीं पड़ी बट अगर आप लोगों में होता है ज्यादा ही noise होता है तो आप लोग इसको थोड़ा करके एक बार देख सकते हुए कितने में यह कम और ज्यादा हो सकता है और यह एकदम से remove नहीं करता तो कोशिस करिएगा कि कम से कम आपके noise जो हो है audio में हो तो यहाँ पर फिर उसके बाद अगर आप लोग कभी गलत कर देते हैं कुछ गलती हो और यहाँ पर जो है सुनकर कर सकते हो या फिर जो यह option बना हुआ है इसी को apply कर सकते हो कोई खास अंतर नहीं पड़ेगा तो मैं एक बार सुनकर ट्राय कर लेता हूँ तो मुझे ठीक लग रहा है और इसके हिसाब से मैं apply कर देता हूँ तो यह apply हो जाएगा और यह हो गया हमारा apply अब इसके बाद जो है यहाँ पर आपको option मिल जाएगा दो option और जो main सभी लोगों की एक तरह से audio की जान रहती है तो यहाँ पर जो है इको रिवब को मैं इस्तमाल नहीं करूँगा बट इको जो है इस्तमाल करूँगा मैं और इसको थोड़ा अराम सी यूज करिएगा क्योंकि यह अगर ज्यादा हो जाता तो भी अच्छा नहीं लगता और काम हो जाता तो भी एक melody sound जो आती है वो नहीं ही मिल पाती है तो हम लोग यूज करेंगे इसको पहले सुनते हुए इसको भी अराम से और ध्यान से इसको सुनिएगा उसके बाद ही जो है ओडियो का एडिट करिएगा तो यहाँ पर मैं प्लेक आप्शन दबा रहा हूँ यहाँ पर जो है थोड़ा सा डिले जो मेरा वह थोड़ा लेट हो रहा है तो इसकी वज़ा से जो है और यह थोड़ा सा ना इन बैलेंस लग रहा है तो अभी हम लोग एक बार और सुधारेंगे इसको तो अभी मुझे लग रहा है ठीक है मेरी ऑडियो जो है अच्छी आगी यह अगर यह आप ट्रेक के साथ बैठाते हो ना तो बहुत ही मस्त लगता है भाई बहुत सुनने में अच्छा लगता है और मैं बहुत सारी जो है ऑडियो पहले इसी से एडिट करता था और आज भी मैं बहुत सारी अभी अभी भी मैं ऐसी एडिट करता हूं तो यार यह बहुत एक तरह से कई लोग जो बोलते थे मुझे काइन मास्टर में जैसा कि मैंने बताया था एडिटिंग के उपर कि आपको अभी थोड़ा देर में दिखाऊंगा बट इसके पहले जो हम इसको अप तो आप लोग को उम्मीद करता है यह बात जो है समझ में आ गई होगी और दूसरी बात जो है इसमें हम रिवाप का इस्तमाल नहीं करेंगे क्योंकि फिरो थोड़ा ज्यादा ही और आडियो को मैंने इसमें ट्राय किया तो बहुत खराब कर देता ओडियो को तो इसमें मैं मैं जो है रिवाप का इस्तमाल नहीं करूंगा और भी बहुत सारी फीचर है बट मेरे कोई काम के नहीं है अगर आप लोगों को लगता है यूज कर सकते हो पिछ टेंपो स्पीड आपको अगर कोई लगता है यूज करने लाइक तो आप लोग कर सकते हो बाकी कोई दिक्कत आप पर जो MP3 का उप्सन है इसको हम लोगों को पर्चेस करना पड़ेगा तभी यह जाके MP3 में सेव होता है ओडियो तो यह थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रियेट करता है बट मैं ऐसे जो है मैं जिस तरह से आपको बताने वाला हूं उसमें MP3 की जो कोई जरौती नहीं है तो अभी हमने audio जो है save की थी यह अटाना है और इसके बाद हमको फिर एक फोल्डर जो है create करना है और यहां पर से एक कोई भी ब्लैंक किसके जैसे आपका कोई के होता है background track तो उसको ले सकते हो otherwise जो है कोई भी ब्लैक करका wallpaper ले सकते हो background में कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर स जैसा कि हमने जो है audio को अपना जो save किया था उससे हम देखेंगे कि वह अभी आया कहां पर है तो मुझे भी exactly पता नहीं है वह देखना पड़ेगा मुझे भी और वह आया होगा यह music folder पर तो यह जो audio हमारा मिल चुका है और यहां पर इसको जो है मैं सुन लेते हैं एक बार यह है तो आप इसको हमने add कर दिया और यह audio को हमने add कर दिया अभी यह जो मैंने black color को wallpaper के साथ लिया है आप लोग के पास जो है अगर आप track के साथ यूज करते हो तो track के साथ कर सकते हैं जो है उसके साथ सिब मैच करना है हलका सा आगे पीछे जो है audio को करके आप जो है match कर सकते हो बीट के साथ क्योंकि आप तो खुद बजाया हो यार तो आपको याद रहता है कि कहां से वह beats को उठाना है अगर दिक्कत वाली बात नहीं एक दो बार आपको experience लगे गए टाइम लगे का समझने में और बाकी कोई खास मुस्किल नहीं है तो यह जो मेरा audio है इसको मैंने यहां पर एड कर दिया तो अब यहां पर जो है कई लोग बोलते थे इको का जो है उनको काई माश्टर में नहीं मिलता है जो मैंने एब दिया था उस अप में देख सकते हैं यह आपड जो है आपको सब को option मिल जाएगा यहं पर बात्रूम का जो है एक जैसे बात्रोम आप जाते हो तो वहां पर पर मिल जाएगी और बहुत सारी आपको जो है मैं ज्यादा तर यह हाल डिले जो है इसका यूज करता हूँ क्योंकि यह मेरे को बहुत अच्छा लगता हूँ ज्यादा तर मैंने वीडियो में अपनी यही वाली इस्तमाल कि जिसमें मैंने कभी भी बैग्राउंड ट्रैक यू पिलील तो ये औो चुझा रधा itdयाकर अच्छा संसयरे की जैसे कि में अगर आपको एन लोगर में वहान आपको पता नहीं चलता है तो मैं एक बार आपको सुना कर दिखाता हूँ और उसके बाद में नॉर्मल का सुना के बालगा है दिर लूक है और इसमें तो जो है अब यह मैं नॉर्मल में कर रहा हूं एक बार सुनिएगा तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर दोनों में कुछ खास अंतर नहीं लेकिन इस्टूडियो जो है वह अपर अच्छा रहेगा आपको लोगों के लिए तो यह वीडियो आप लोगों को मैं उम्मीद करता हूं समझ में आया होगी और हो सकता है मैं अगे जो है वीडियो कैसे सुट करके इडिट करते है इस पर भी स्ञाइद वीडियो बनाऊ मैं तो यार यह वीडियो आप लोगों कैसी लगी मेरे को कमेंट करके जबू बताना यार जितने भी मैंने आपको शुरू में लिंक दिये हैं उसको भी आप अगर नहीं जानते हो तो एक बार वाच कर लेना आपको साथ में आजा कुछ और जितने भी आपके कमेंट से आपकार अभी भी कमेंट करते हैं कोश्चन भी रहते हैं और मेरे मेनत को सराहते हैं तो यह बहुत अच्छा लगता है और यार सबसे मेरी निवेदान है कि यार अगर वीडियो आप लोगों को क्या चाहिए वीडियो में और क्या आपको लगता है कि और इसमें होना चाहिए था तो यार वह आज इतना ही समाप करते हैं और नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को क्या चाहिए किस पर मैं वीडियो बनाओ ये भी कमेंट कर देना तो मैं अगली वीडियो उसको जल्दी जल्दी बलाऊंगा तो आज के लिए इतना रखते हैं